Mumbai Express News में आप सभी का स्वागत है यह साल डिफरेंस क्या है करोना के वए से यह साल जो हैंड्य परसन हमारे booking होती ति गणेश उस्तोमन्रा या घ्रगूती गनपरी जो है कर भरोबर हमेशा किसा लग अलग पाटन 전क नफाद भना देंगा बढ़ा इतने पैटेण यह फोचिप Сबीन मिवर पहर इसाद से सादे गया अड़े कटी फेल ज इन की आठ प्रिशन क्रेश एर नगए जा बार छहरा जो घरदी मिलेग और प्योप और मूर्शन अपना रस्ता चुना और आइडल का जो हाइट है उसके बारे में जरा आप कुछ बताएगे महारष्ट में जैसा माननी ठाकरे जी जो है मुख्य मंत्रे उन्होंने स्टार्टिंग में कहा था कि जो सारोजेनिक पंडाल है सारोजेनिक गनेश्वस्तों है वह चार फित में और लास्ट क्वेस्टेन आप मतलब अभी जो डिवोटी जो आ रहे है आइडल लेने के लिए मतलब आप सोशल डिस्टेंसिंग के किस हिसाब से मैंटेन कर रहे हैं हर कस्टमर एक मुर्ति के पिछे हम लोग दो जन कोई बुलाए हो है कि एक गनपती के लिए कोई भी दो ज अचैन आप नगेंगे लिए आप लुट आप लिए आप लेज दुटांटेंसिंग था आप होग दो प्रफौ टान बढ़ आप लोग दो तो हो फिल एक मैंट लोग जो यह जो दिए आप लिए आप लिए लुटेश थाव श्योंगेंट प्रौ माइड़ बंब दो सब्सक्राइब आप लोग आइडल का आइडल बनाते हैं कुछ नया नया हर साल रहता है यह साल खाली दोती शाल यह नया था यह साल में और यह कोरोनों के वज़े से थोड़ा गाई गडबड हो गया था इसके लिए थोड़ा एक दो महीना ही मिला पर उसमें काम पुरा हो गय और यह साल इसके इलावा और क्या अलग है यह साल मट्टी की मूर्थी थोड़ा बहुत ज्यादा है मतलब पहले हर साल रहती थी इस साल थोड़ी ज्यादा है क्यों कि लोगों ने यह साल मट्टी की मूर्थी लेना ही पसल किया है और यह साल सेल के बारे में आप कुछ बता एक अंध स्वादी विवर्स्ट्ट अंध क्नक्तपी मंद ऒथा पिरो नियो का चानने सार प्रुडनीडे का म्नॐर्स। करेंगे तो फोड़ें तो एच्छान तो वाइश दिखने गणपती नहीं यह था नागते लिए पर इस ताफिफ दो रहा यह था चाहिए है हमारे बुजूर गुरूने बिठाया था यह ता यह लेते हुए आज तीसरी पीडी है काम कर रही है हर साल बहुत गाते बजाते हुए बड़े मंदप में 20 फूट के बड़े मंदप में सजाते थे लेकिन यह बार करोना का इफेक्ट है और हमारे सरकार की तरफ से भी रिक्वेस्ट है कि छोटे से से मावल में अपने आपको बचाते हुए मास्क लगा के सेनिटाइजर लगा के इस तरह से एक दूसरे को ग्याब दिलते हुए बनाओ तो हमने इसको अजावट के तुरुपे चोटा सा मंदप स्तापना किया हर साल 14 फूट की मूर्टी आती थी अब उसको हमने जो पूजा की हमआरे मंदल के बहुत से वरिष्ट थे जो अभी नहीं है लेकिन आज है हमण अनन सिंधे है कुछ पूल है राजु घैसे बहुत से वरिष्ट लोग है जो मिलके साथ में हम लोग में की छोटे से पैमाने में करेंगे और किसी से भी डोनीशन नहीं कि लेंगे किसी से इच्छा है तो डोनिशन लाके देंगे आप देखेंगे कि हमारी छोटे मूर्थी में एक हाथ में सोने का एक कवचा है जो करोना के किशंड ने अपनी मनोकामना का पूरी होते हैं उसको दिया हुआ है और इसे तरह से डोनिशन यह एक नवस को मतलब यह मन मनत यहां पर पूरा होता है यह हमें खात्री है कोई भी मंनत्र भी अगले एक साल में अगले फूरा होने हैं इसके मनत के सरुकम को जादे से जादा घर पर बैठके उसका दर्शन करने का लाब रखा हुआ है और इसी तरह से जवार्नगर राजा ने इस साल करोना के लिए हमने तीस तारीक को आने वाले तीस तारीक को ब्लड डोनेशन क्याम का अर्ण किया है जो आज की जरूरत है और इस पाज साल से जो एमबुलेंस के फ्री सर्वीस रखीती हों एमबुलेंस के माध्यम से लोगों को मदद किया और पिछले आकित किसले सॉदीन तलग जून एक गंडपती मंडल की तरफ से एक छोटा सा तुछ भावना है और मंडल के कारेगरताओं का एक पुर्गेस था इसमें मंडल के कारेगरता ने मिलके बहुत दिन रात एक किया और गंडपती बापा की दुआ से यहां पर कोई बड़ी घटना भी ने घटी यह आशिरवाद है गं भारत के एक प्रतीक है और आज भी जवार नगर का राजा ऐसे हैं जहां पर मुंबई में लालबाग राजा अंदेरी का राजा फेमस वैसे गोरे गाउंग और मुंबई सहर में जवार नगर का राजा पर मसें या इसके भख अमेरिका अफरीका ऐसे पर भी ओन-लाइन दि का राजा इस तरह मनत का गणपती है मैं आप सभी मुंबई कर और गोरे गाउंग के लोगों और जवार नगर के लोगों से उनन्ती करता हूं करमबद आके अपना सरकार की जो कि छूचना है कि मास्क लगाकर और सेनीटाइजर यहां पर रखा हुआ है सेनीटाइजर को ले राजा में आके दर्शन कर सकते करमबद और इस गनपती बपा का दर्शन करके इसका लाव ले सकते तो www.joharnagarcharaja.com नाम से फिमस है आप घर पे बैटे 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 आज साम को 6 वज़े से इसको लाइव दर्शन दे सकते और यूटूब के माध्यम से भी आप दर्शन कर च्ठाप मंगल मूर्थ जवर नगार राजा आचा So as you see our followers following us on Facebook, Twitter and Instagram the Sarujanik Mandals is going ahead with whatever good deeds they have and I wish them all the very best from our channel. This is Glenn coming to you live from Jawaranagar.